सवाल यह उठ रहा है कि झंझारपुर में अगर गुलाब यादव को टिकट नहीं मिला तो वो इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ेंगे। झंझारपुर को लेकर के देवेंद्र प्रसाद यादव ने तो पहले ही बगावती सुर अपना लिया है। वो प्रेस में बयान दिए हुए घूम रहे हैं कि वीआईपी पार्टी को और खासतौर पर उसके मुखिया Mukesh Sahni को झंझारपुर में जानता कौन है, इस तरह की बात देवेंद्र प्रसाद यादव कर रहे हैं। सवाल यह उठता है कि जो देवेंद्र प्रसाद यादव अपने बेटे के लिए टिकट चाहते थे, वो देवेंद्र प्रसाद यादव को अब समझ में आ गया है कि टिकट मिलना है नहीं, आरजेडी उनके साथ खेल कर चुकी है। ऐसे में देवेंद्र या, देवेंद्र प्रसाद यादव बगावती तौर बगावती रुख अख्तियार कर चुके हैं। लेकिन यह हालत तो गुलाब यादव का है। गुलाब यादव का अच्छा खासा प्रभाव है, पुणे बेस्ड बिजनेसमैन है, पैसे वाले भी हैं, पहले भी चुनाव में उतर चुके हैं। वो उनके तरफ से साफ मैसेज दिया जा रहा है कि उनको टिकट नहीं दिया गया तो बगावती रुख अपनाएंगे। सवाल ये उठता है कि यही हालत सुपौल में भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि मैंने कहा दो मुस्लिम नेता पहुंचे हुए हैं और सीधा आरजेडी को मैसेज दे रहे हैं कि यादव आठ तो मुस्लिम चार क्यों नहीं, क्योंकि अभी तक आरजेडी से दिन जिन दो सीटों पर मुस्लिम उम्मीदवार को उतारे जाने की बात की जा रही है, संजीव पांडे आप बताएंगे, वो है एक अररिया और दूसरा मधुबनी। मधुबनी में कहा जा रहा है कि फातमी उतरेंगे, अररिया को लेकर के है कि शहबाज आलम लड़ेंगे कि सरफराज आलम लड़ेंगे, दोनों भाई में ही तकरार चल रहा है। और अब आरजेडी के तरफ से नया सिगुफा छोड़ दिया गया है कि अगर ये दोनों भाई लड़ते रहे तो हम कोई नया उम्मीदवार उतार देंगे जो कि हिंदू हो सकते हैं। अब सवाल उठता है कि वहां भी मामला फंस रहा है। मेरा सीधा सवाल है कि क्या बगावत के डर से कब तक लालू प्रसाद फैसले लेने में देरी करेंगे, और इसका नुकसान क्या आपको नहीं लगता कि इंडिया अलायंस को व्यापक तौर पर होने वाला है?
देखिए, जहां तक माइनॉरिटी के पॉपुलेशन के बेस पे टिकट बंटवारे की बात है तो कांग्रेस गठबंधन से ऑलरेडी जो इंडी गठबंधन में दो माइनॉरिटी के कैंडिडेट घोषित हैं, किशनगंज और अपना दूसरा कटिहार। तो अब आरजेडी, देखिए आरजेडी चार सीटों पे तो माइनॉरिटी को टिकट देगी नहीं, दो पे ही देगी, अब चाहे जहां दे। और जो एक जो पुराना जो एक ढांचा है, जिस ढांचे पे बात हो रही है उस ढांचे पे भी टिकट बंटवारा हमको नहीं लगता कि ये संभव है कि एम वाई समीकरण पे ही ज़्यादा टिकटें मिले। अब जैसे अब बात हो ही रही है कि जैसे नवादा सीट जो यादव हमेशा पहले लड़ते थे, इस बार उन्होंने कुशवाहा पे प्रयोग किया। और तो ये जो है लालू प्रसाद यादव कुछ लीक से हटकर फैसला ले रहे हैं। हाँ, अब जहां तक सवाल है कि ये जो देरी हो रही है, तो देरी होने से निश्चित रूप से इसमें कोई शक नहीं है कि आरजेडी के या इंडिया गठबंधन के जो कैंपेन है उसमें थोड़ा असर पड़ा है। और उसके दो तीन कारण भी मुझे और भी लग रहे हैं। एक तो देखिए रिसोर्स क्रंच है इनके पास फाइनेंशियल, और चूंकि कुछ चुनाव पांचवें चरण में होने हैं, कुछ छठे चरण में होने हैं, और वो फाइनेंशियल अगर अभी भी कैंडिडेट इमीडिएट घोषणा कर देंगे तो उसके दो इम्पैक्ट पड़ेंगे। एक तो जो विद्रोही हैं वो जो उतरेंगे तो लंबे समय तक वो डिस्टर्ब करेंगे, और दूसरा ये है कि प्रतिदिन के हिसाब से अगर मान के चलिए अगर छह विधानसभा ऑन एन एवरेज बिहार में मेरे हिसाब से छह विधानसभा है, तो एक विधानसभा में लास्ट तक आते आते एक महीने के कंपेन में सत्तर लाख अस्सी लाख रुपया खर्च हो ही जाएगा एक विधानसभा क्षेत्र में। तो चुनाव जब लंबा होगा तो छठे और पांचवें चरण के चुनाव के लिए मान के चलिए कि एक बड़ा लंबा बजट चाहिए चुनाव में खर्च के लिए, तो उससे भी थोड़ा सा ये अवॉइड करने की कोशिश कर रहे हैं। क्योंकि मेरे हिसाब से जहां तक लगता है कि देखिए जो रिसोर्स बीजेपी के पास है वो रिसोर्स और जेडीयू के पास है, वो रिसोर्स आरजेडी और कांग्रेस के पास नहीं है, तो ये भी एक कारण हो सकता है। और दूसरा, अगर इतनी मारामारी हो रही है तो हम इस चीज को ही मान के चलें कि अगर मारामारी हो रही है तो मारामारी भी वही होती है जहां पे लगता है कि जमीन पे पार्टी मजबूत स्थिति में है, एनडीए को चैलेंज मिल रहा है और एनडीए को बहुत बड़ी चुनौती मिलने जा रही है, तभी एक एक चुनाव क्षेत्र पे तीन तीन चार चार कैंडिडेट आ रहे हैं। क्योंकि हारने वाले पार्टी के साथ बहुत सारे लोग जुड़ते भी नहीं है कि जब पार्टी को हारना ही है तो चुनाव क्यों लड़े। तो मुझे लगता है कि फैक्टर एक फाइनेंशियल भी है, एक फैक्टर ये भी है कि रिवोल्ट होगा और अगर कंपेन चूंकि अभी एक महीना चलना है तो ज्यादा काम खराब करेंगे। और चूंकि पूर्णिया की बात हम लोग कर ही रहे हैं कि पूर्णिया में जिस ढंग से पप्पू यादव ने इनका नुकसान किया है, देखिए पप्पू यादव का नुकसान कुछ खासा ज्यादा होगा सिवान के मुकाबले, तो वो उससे भी ये लालू प्रसाद यादव सतर्क है। और लालू प्रसाद यादव चूंकि पिछले पांच सात दिनों में एक लालू प्रसाद यादव के सारे फैसलों पर क्रिटिसिज्म भी हुआ है कि क्या लालू प्रसाद यादव जिस ढंग से फैसले ले रहे हैं, क्या वो प्रत्यक्ष रूप से भारतीय जनता पार्टी की मदद कर रहे हैं या अप्रत्यक्ष रूप से क्या भारतीय जनता पार्टी के साथ अंदरूनी कोई उनकी साठगांठ है कि जिस ढंग से कांग्रेस के साथ वो लड़ रहे हैं, कांग्रेस के सीटें नहीं दी, कांग्रेस का कैंडिडेट कौन होगा ये लालू प्रसाद यादव फैसला करेंगे। तो ये जो सारी चीजें हैं वो मुझे लगता है कि आने वाले दो चार दिनों में इसका सारा मतलब कि आ जाएगा। लेकिन बहुत सारे सीटों पर Lalu Yadav ने फैसला लगभग कर ही लिया है, जैसे रोहिणी आचार्य उनकी बेटी उतरी गई है, तो गुने गिने चुने पांच सात आठ सीटों पर जो झगड़ा है वो मुझे लगता है कि अगले दो चार दिनों में सॉल्व करेंगे। लेकिन एक फाइनेंस का इशू जरूर मुझे लग रहा है और पैसे का मामला जरूर लग रहा है कि जिताऊ उम्मीदवार और प्लस खर्चाऊ उम्मीदवार, ये खर्चा करने वाला कितना कैंडिडेट होगा उसकी भी तलाश ये कर रहे हैं।